हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। Friends, Uttar Pradesh state medical faculty के सेकेंड राउंड की counseling पूरी तरीके से समाप्त हो चुकी है। आप सभी को पता है कि एडमिशन लेने की जो लास्ट डेट है वो 8 दिसंबर है और इसके बाद चांसेस बिल्कुल नहीं है कि एडमिशन लेने की डेट बढ़ाई जाए, क्योंकि अगर डेट बढ़ाना होता तो इन लोगों ने फ़ीस जो जमा करने की लास्ट डेट थी 5 दिसंबर उसे भी बढ़ाया होता, मगर इन्होंने उसे भी नहीं बढ़ाया है। तो 8 दिसंबर तक ही ये मान के चलिए कि आपकी लास्ट डेट है। अब बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जहाँ पर कुछ सीटें तो वैकेंट हैं, ठीक है, मतलब ये मान के चलिए कि हर कॉलेज ऐसा नहीं है कि जहाँ पर पूरी सीटें फुल हो चुकी हैं, कुछ ना कुछ सीटें ज़रूर वैकेंट हैं, ठीक है, चाहे एक ही सीट क्यों ना वैकेंट हो, बट वैकेंट ज़रूर है, मतलब चाहे एक ही सीट खाली हो, खाली ज़रूर है। और ये भी मान के चलिए हर कोर्स में खाली है। अब सेकेंड राउंड की जो counseling समाप्त हो चुकी है, इसके बाद कोई counseling होगी कि नहीं होगी, मैं इस वीडियो में मेनली यही बताने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो इनके प्रोस्पेक्टस में दोस्तों साफ-साफ मेंशन है, आप लोग खुद प्रोस्पेक्टस यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, सी पी एस पी 2023-24, और ये प्रोस्पेक्टस आप सब लोग भी पढ़ सकते हो, मेरे टेलीग्राम पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हो। तो इन्होंने counseling प्रक्रिया यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, अध्याय 6 में साफ-साफ दे रखा है, क्या दे रखा है मैं आपको पूरा का पूरा पढ़ के सुनाता हूँ। इन्होंने दे रखा है कुल 2 चक्रों प्रथम द्वितीय ऑनलाइन counseling संपन्न की जाएगी। प्रथम चक्र से प्रवेशित अभ्यर्थी द्वितीय चक्र में अपग्रेड, अपग्रेडेशन हेतु आवेदन कर सकता है। मतलब इनका कहने का मतलब ओनली फर्स्ट और सेकंड counseling होगी। मतलब आप सभी को पता है कि फर्स्ट counseling पहले ही हो चुकी थी और सेकंड counseling जो कि 8 दिसंबर को उसका एडमिशन प्रोसेस भी खत्म हो चुका है, मतलब 2 counseling खत्म हो चुकी है। अब ये मान के चलिए कि इसके बाद क्या होने वाला इस इसी में दिया हुआ है, इन्होंने दे रखा है द्वितीय चक्र के उपरांत सीटें रिक्त रहती हैं, ऐसी दशा में विशेष मॉपअप राउंड भी की जा सकती है जिसके संबंध में पृथक से दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे, ठीक है। और इन्होंने लास्ट में ये भी दे रखा है ऑनलाइन counseling के समय पंजीकृत मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को अभ्यर्थी अपने पास तैयार रखे। तो मैं आपको बता दूं, अगर मॉपअप राउंड होगा तो उसमें आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जरूरी होता है, क्योंकि उसी के द्वारा आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हो। अगर मॉपअप राउंड होगा भी तो उसके लिए भी आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, ये चीज़ भी दोस्तों क्लियर है। अब मॉपअप राउंड होगा कि नहीं होगा, देखो इन्होंने साफ-साफ दे रखा है कि 2 चक्र की counseling होंगी, अगर सीटें बचती हैं तब जाके मॉपअप राउंड कराया जा सकता है, ठीक है। इन्होंने साफ-साफ दे रखा है कराया जा सकता है। अब ये तो कंफर्म नहीं, वैसे 2 साल से लगातार मॉपअप राउंड हो रहा था, वो भी मैं आपको बता दूं, 2 साल से लगभग 4 counseling हो रही थी, ठीक है। 4 counseling मतलब first counseling, second counseling, third counseling होती थी, वो भी थर्ड counseling तक ऑनलाइन होता था। उसके बावजूद भी काफ़ी सारी सीटें खाली रह जाती थी। मैं आपको बता दूं मॉपअप राउंड के लिए कम से कम 1500 से ज़्यादा सीटें खाली रह जाती थी, तब जाके मॉपअप राउंड होता था। और इस साल पता ही है कि आपको कि फर्स्ट counseling में ही इतनी सारी सीटें फुल हो गई थी कि सेकंड counseling के लिए मात्र 1200-1300 के आसपास सीटें बची थी, जो कि सेकंड counseling में भी काफ़ी सारी सीटें फुल हो चुकी हैं। तो अब हो सकता है कि ये लोग मॉपअप राउंड करा दें कम सीटों पर, बट बहुत ज़्यादा सीटें भी मान के चलिए नहीं बची हैं। अगर बची भी हैं तो अच्छे कोर्सों में नहीं बची, मान लेते हैं हम एक्सरे में बची होंगी, ठीक है, एक्सरे में सीटें बच सकती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे कोर्स हैं जो न्यू आए हुए हैं, इन्होंने फैकल्टी ने मेंशन किया हुआ है न्यू कोर्स, तो उनमें सीटें बच सकती हैं। बाकी का डी एम एल टी हो गया, ओ टी हो गया, ऐसे कोर्सों में सीटें जो है बहुत कम बचेंगी, ठीक है। तो अगर मॉपअप राउंड होता है तो एक चीज़ और है, जिन लोगों को सेकेंड राउंड में सीट मिला हुआ है तो वो लोग अपग्रेड करने के लिए भी मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये चीज़ भी है दोस्तों, अगर मॉपअप राउंड होगा और सेकेंड राउंड में आपको कोई कोर्स मिला था तो आप अपग्रेड करने के लिए भी मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब आप लोग ये भी पूछो कि मॉपअप राउंड होगा कि नहीं होगा, तो देखो मेरे हिसाब से मॉपअप राउंड होना चाहिए, क्योंकि दो साल से लगातार हो रहा है तो इस साल भी होना चाहिए। बट अभी कंफर्म नहीं है कि टोटल कितनी सीटें बची, लेकिन ये कंफर्म है कि हाँ कुछ ना कुछ सीटें ज़रूर वैकेंट हैं, ठीक है। बट बहुत ज़्यादा सीटें खाली हैं तो ऐसा कहना गलत है, सीटें बहुत ज़्यादा नहीं बची हुई हैं, सीटें कम बची हुई हैं। तो अब फैकल्टी डिसाइड करेगी कि उसे counseling कराना है कि नहीं कराना है, ठीक है। तो वैसे कुछ दिन बाद पता चल जाएगा, अगर इन लोगों को counseling कराना होगा तो ये मान के चलिए कि छः सात दिन में आपको ये कंफर्म कर दिया जाएगा। और अगर होगी भी तो इसका रजिस्ट्रेशन मान के चलिए कि पंद्रह दिसंबर तक स्टार्ट हो जाएगा, और जो counseling है वो मान के चलिए पच्चीस दिसंबर तक ही मान के चलिए होगी, इससे पहले चांसेज नहीं है, क्योंकि इतना टाइम तो लग, लगना ही लगना है, ठीक है। तो ये चीज़ है दोस्तों। तो अगर होगी तो पंद्रह दिसंबर से आप मान के चलिए आपका रजिस्ट्रेशन होगा, इससे पहले नो चांसेस, ठीक है। और counseling जो होना है वो ऑफलाइन होगी, उसके लिए आपको लखनऊ आना पड़ेगा, उस पर मैं कंप्लीट वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो पच्चीस दिसंबर तक मान के चलिए अगर होगी तो तभी मान के चलिए होगी, उससे पहले रजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा, बट जो counseling होना है वो पच्चीस दिसंबर तक मान के चलिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।